Hey viewers, welcome back to your own channel target bullseye. आज हम लोग जिस कंपनी के बारे में बात करने वाले हैं, अगर उस कंपनी के रिटर्न्स पे सबसे पहले नज़र डालें तो आप देखेंगे कि भले ही वो शॉर्ट टर्म हो, मिड मिड टर्म हो या फिर लॉन्ग टर्म हो, आपको सारे ही टाइम फ्रेम में अच्छा खासा एक रिटर्न बना के दिया है इस कंपनी ने। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आप नंबर्स जो है वो क्लियरली विजिबल है, आप चाहें तो यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं वीडियो को पॉज करके। अब अगर बात करें इसके हम जो एनालिस्ट है और एनालिस्ट की राय के ऊपर अगर बात माने तो 100% एनालिस्ट आपको इसमें बाइंग की रेटिंग दे रहे हैं, but it all depends on you कि आपको क्या लगता है एंड आपके खुद की एनालिसिस क्या है, क्योंकि बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं या फिर बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, ऐसे बुक्स मिलेंगे आपको जहाँ पे हम सिर्फ आपको सजेस्ट कर सकते हैं, बट फाइनल डिसीजन जो होगा वो आपका होना चाहिए। तो बेटर है कि आप अपना अपने तरफ से भी जो है एनालिसिस करें और साथ में रिसर्च ज़रूर करें, बिकॉज उसके साथ साथ आपके भी नॉलेज में इन्हेंसमेंट होगा और जो है आपको कॉन्फिडेंस आएगा जब भी आप किसी भी शेयर के लिए ट्रेड करते हैं या फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो चलिए वीडियो में और बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगर वीडियो आपको आखिरी में अच्छा लगे तो लाइक शेयर किए बिना ना जाए एंड अगर आप चैनल पे नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर लें। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं caplin point लेबोरेटरीज लिमिटेड के बारे में। ये कंपनी फार्मास्यूटिकल कंपनी है। बात करें अगर ये कंपनी स्टैब्लिश कब हुई थी तो 1990 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई है। इनिशियली ये कंपनी प्रोड्यूस करती थी ऑइंटमेंट एंड क्रीम्स वगैरह, बट अगर बात करें कंपनी लिस्ट कब हुई है तो 1994 में इसकी लिस्टिंग हुई थी और उस टाइम ये 117 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब्ड प्राइस पे ये लिस्ट हुई थी ये शेयर। अब अगर देखें कि कंपनीज मेजरली क्या करती है तो ये कंपनीज जो है वो pharmaceutical production, developing and marketing wide range of generic formulation and branded products, और ये जितने भी इनके generic formulations and branded products हैं जो ये मैन्युफैक्चर करती हैं तो ये सारे ही इनके एक्सपोर्ट होते हैं ओवरसीज़ मार्केट में भी। अगर बात करें कंपनी अभी रिसेंटली target कर रही है या फोकस कर रही है जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं Latin America, Caribbean, francophone and southern Africa में, वहाँ पे भी ये लोग अपने जो भी हैं वो बिजनेस को एक्सपैंड करने की और फोकस कर रहे हैं और बेहतर तरीके से अपने जो बिजनेस है उसको बढ़ाने के लिए। बात करें अगर इनके सप्लायर्स की तो आप देख सकते हैं इनके जो सप्लायर्स हैं एंड साथ में जो इनके प्रोडक्ट्स हैं वो 2800 प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो कि लाइसेंस्ड हैं अक्रॉस द ग्लोब. और साथ साथ आप कह सकते हैं कि ये सबसे लीडिंग सप्लायर जो फार्मास्यूटिकल के सप्लायर्स होते हैं वो इनमें से ये लीडिंग कंपनी है। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सेल्स ग्रोथ के नंबर्स पे। सेल्स ग्रोथ परसेंटेज अगर आप बात करते हैं यहाँ पे तो आप देखेंगे कि फाइव एंड थ्री इयर्स में तो हमें बेहतरीन नज़र आ रहे थे, बट वन ईयर में आपको जो यहाँ पे है वो एक डिप देखने को मिल रहा है। बात करें अगर प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की तो प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज भी आपको अच्छे खासे नज़र आ रहे हैं। जैसे कि फाइव इयर्स एंड थ्री इयर्स की बात करें तो फाइव इयर्स में आपको जो है वो थर्टी सेवन परसेंट के आसपास नज़र आ रहे हैं, थ्री इयर्स में forty one percent and one year की बात करें हल्का डिप आपको नज़र आया, बट फिर भी आपको जो नंबर्स हैं ऐसे ओवरऑल वो आपको ठीक अच्छे नज़र आ रहे हैं। ये नहीं कि नेगेटिव में हमें किसी भी तरह का कोई नंबर नज़र नहीं आ रहा है। बात करें अगर आर ओ ई की तो जैसा कि हम हमेशा डिस्कस करते हैं कि एक हमारा होना चाहिए कि ट्वेंटी परसेंट से अबव हो फंडामेंटली वो कंपनीज हैं वो स्ट्रांग होती हैं। यहाँ पे आपको जो जितने भी नंबर्स हैं पाँच साल, तीन साल या एक साल की बात करें, भले ही हमें फ्लक्चुएशंस दिख रहे हैं बट फिर भी इन्होंने ट्वेंटी परसेंट से काफ़ी अबव मेंटेन किया हुआ है। आर ओ सी ई की बात करें तो आर ओ सी ई और भी बेहतर आपको दिखेंगे आर ओ ई के मुकाबले में, क्योंकि आर ओ सी ई आपको और भी बेहतर नंबर्स यहाँ पे दिखा रहे हैं। बात करें डेट इक्विटी की तो ये कंपनी जो है यहाँ पे आपको कोई तरह का डेट नज़र नहीं आ रहा है। That means ये कंपनी जो है ये ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी के कैटेगरी में फॉल डाउन होती है। अब अगर यहाँ पे हम फाइनेंशियल्स के ऊपर नज़र डालते हैं तो यहाँ पे हम बात करेंगे चार साल की, जहाँ से 2018 मार्च से लेके 2021 मार्च तक की। यहाँ पे आपको जितने भी नंबर्स हैं वो आपको करोड़ में देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले अगर बात करते हैं हम सेल्स की तो आपको जो नंबर्स हैं यहाँ पे साल दर साल ग्रेजुअली आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं, वो भी अच्छे खासे नंबर्स में। बात करें अगर हम पिछले मार्च से लेके इस मार्च तक के जो सेल्स की जो डिफरेंस है परसेंटेज वाइज, तो वो निकल के आ रहे हैं ट्वेंटी थ्री परसेंट के आसपास। तो देख सकते हैं आप कि पिछले साल के मुकाबले जो मार्च 2021 के सेल्स रहा है वहाँ पे आपको 23 परसेंट तक का आपको जंप देखने को मिल रहा है। बात करें अगर नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट में भी आप जो नंबर्स यहाँ देख रहे हैं वो भी आपको वैसे ही ग्रेजुअली बढ़ते हुए दिख रहे हैं और अच्छे नंबर्स यहाँ पे नज़र आ रहे हैं बढ़ते हुए। बात करें अगर इस दो साल की तो यहाँ पे अगर परसेंटेज चेंज के ऊपर बात करते हैं तो ट्वेल्व परसेंट के आसपास का यहाँ आपको जंप देखने को मिल रहा है। तो बात करते हैं ईयर ऑन ईयर की तो यहाँ पे जो भी है सेल्स के या फिर नेट प्रॉफिट हो आपको दोनों ही पॉजिटिव में और जंप के साथ अच्छे परसेंटेज भी नज़र आ रहे हैं। अब अगर क्वार्टर बेसिस के ऊपर बात करते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे चार क्वार्टर के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, जून ट्वेंटी से लेके मार्च ट्वेंटी वन तक की। एंड अगेन यहाँ पे जितने भी नंबर्स हैं वो आपको करोड़ में नज़र आ रहे हैं। सेल्स के ऊपर अगर देखें तो हम देखेंगे कि यहाँ पे भी जो सेल्स के नंबर्स हैं वो आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं हर क्वार्टर टू क्वार्टर। अगर इस दोनों के बीच के डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपके जो परसेंटेज चेंज है वो वन टू टू परसेंट के आसपास का आपको जंप देखने को मिलेगा। नेट प्रॉफिट के ऊपर अगर देखें तो 55, 57, 64 एंड 66 इन दो जो क्वार्टर है इसकी बात करें तो यहाँ आपको थ्री परसेंट का जंप नज़र आ रहा है। तो यहाँ आपको जैसा हमने देखा पिछले साइड में भी ईयर ऑन ईयर हो या फिर क्वार्टर ऑन क्वार्टर हो, आपको परसेंटेज वाइज जो है वो सारे ही रिजल्ट है सारे पॉजिटिव में आपको नज़र आ रहे हैं।
साथ ही अगर इसके वैल्यूएशन के ऊपर बात करें तो आप देखेंगे जो ईपीएस है वो आपके सामने है 20 के आसपास निकल के आ रहा है। इंडस्ट्री पी बात करें तो 38 है and stock P is 32। तो यहाँ आपको जो शेयर है वो आपको अंडर वैल्यूड प्राइस पे मिल रहा है। डिलीवरेबल्स के नंबर्स देखते हैं तो 41% की डिलीवरी हुई थी फ्राइडे के दिन। अब बात करेंगे जो कल के दिन इसमें क्या होने वाला है या फिर कल के दिन कैसा कारोबार होगा वो हम देखेंगे चार्ट के ऊपर। चार्ट पे जाने से पहले हम लोग शेयर होल्डिंग पैटर्न्स भी देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में हम चार क्वार्टर की बात कर रहे हैं, जून 2020 से लेकर मार्च 2021 तक की। प्रमोटर्स की होल्डिंग आप देखेंगे तो मैक्सिमम जो नंबर्स हैं वो प्रमोटर्स के पास है। जितनी भी होल्डिंग्स है 69% के आसपास होल्डिंग्स आपको प्रमोटर्स के पास देखने को मिल रही है। बाकी चारों क्वार्टर में आपको कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हुए ये लोग दिख रहे हैं। एफआईआई के नंबर्स पे अगर नज़र डालते हैं तो आप देखेंगे जो एफआईआई के नंबर है वो आपको घटते हुए दिख रहे हैं हर क्वार्टर टू क्वार्टर। डीआईआई के पास जो नंबर्स थे उनमें आपको यहाँ पे हर क्वार्टरली आपको बढ़ोतरी नज़र आ रहे होंगे। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के जो यहाँ होल्डिंग्स हैं वो भी आपको बढ़ते हुए दिख रहे हैं हर क्वार्टर टू क्वार्टर। अब अगर प्लेज के ऊपर बात करें तो प्लेज यहाँ हमें किसी भी तरह का कोई प्लेज नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड है जो कि इसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आपको एक जो म्यूचुअल फंड है वो नज़र आएगा जो है Franklin India opportunity direct fund growth and यहाँ पे आपको 1.29% के आसपास की इनकी जो है वो इन्वेस्टमेंट नज़र आ रही है। अब सीधा यहाँ पे हम लोग चार्ट के ऊपर डिस्कस करते हैं। वन वीक के टाइम फ्रेम में बात करेंगे जहाँ हर एक कैंडल वन वीक को रिप्रेजेंट करता हुआ नजर आ रहा है। अगर यहाँ पे नंबर्स देखें हम पहले की प्री कोविड के टाइम की अगर हम बात करते हैं, जैसे कि 2018 के आसपास ये शेयर जो है ये ट्रेड कर रहा था 788 के लगभग, और यहाँ पे आफ्टर कोविड और ड्यूरिंग कोविड ये जो है ये आपको नंबर्स जो है वो 178 के आसपास आता हुआ दिखा था एंड उस टाइम यहाँ पे ट्रेडिंग करता हुआ नजर आ रहा था। उस टाइम पे आप देख सकते हैं कि जितने भी ईएमए है उसके ऊपर ये सस्टेन कर रहा था एंड then अभी जो कोविड का टाइम था इसने सारे ही अपने ईएमए को ब्रेक करके काफ़ी नीचे आप पहुंचते हुए इसको देख रहे थे। उसके बाद जो इसमें एक बुल रन आपको आता हुआ दिखा है, ऑलमोस्ट ये शेयर जो है अपने प्रीवियस हाई की तरफ इसने दौड़ लगाया। उसके बाद ये 688 तक पहुंचा था, बट उसके बाद आपको फिर से प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे नजर आई है काफ़ी टाइम से एंड वापस से आप देख सकते हैं यहाँ पे कि सेम सेम पैटर्न फिर से बनता हुआ नजर आ रहा है जो कि अपने प्रीवियस हाई की तरफ ये चल चुका है। और अभी जो ये शेयर है ये आपको ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है 665 के आसपास। इस चीज़ को हम थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं जहां हमें बेहतर तरीके से समझ आएगी और भी बाकी चीज़ें। अब यहाँ पे अगर छोटे टाइम फ्रेम के बा, के बारे में बात करते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे ये वो लेवल था जहाँ से ये अभी वापस से गिरना स्टार्ट हुआ था। 688 से 400 के आसपास तक ये पहुंचा था एंड then यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये थोड़ी थोड़ी इसमें बाइंग इमर्ज होते हुए ये सीधा अपने जो प्रीवियस हाई है that mean 688 या 700 आप बोल ले उसकी तरफ ये निकल चुका है और ये आने वाले टाइम में ये वहां तक आपको जाता हुआ दिखेगा।
बाकी अगर बात करते हैं कि इसके अलावे भी ये अगर इसको ब्रेक करता है, अपने जो 700 के जो रेजिस्टेंस है उसको अगर ब्रेक करता है तो ऑब्वियसली ये 788 जो इसका प्रीवियस टू प्रीवियस हाई तक हाई था वहाँ तक इसके इसमें जाने के चांसेस नज़र आ रहे हैं। तो आप चाहें तो आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए थोड़ा होल्ड करें और उसी हिसाब से आपको इसमें जो है वो प्रॉफिट निकल के आएगा। आप चाहें तो अभी भी आप इसमें इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको एक थोड़ा सा यहाँ डिप आता हुआ दिखता है, क्योंकि इसमें आप देख सकते हैं जो पैटर्न बन रहा है, थोड़ी सी बाइंग इमर्ज होने के बाद आपको एक हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग दिखती है, फिर ये जिगजैग के फॉर्म में चलता हुआ नजर आ रहा है। तो आपको अगर आने वाले टाइम में थोड़ा सा इसमें एक डिप दिखता है, वहाँ पे आप लें या फिर वहाँ पे आप इन्वेस्ट करें और फिर थोड़ा टाइम तक होल्ड करें एंड आपको आने वाले टाइम में 700 अदरवाइज 800 आता हुआ दिखेगा और उसके हिसाब से आप जो भी है वो प्रॉफिट बना के निकल सकते हैं। तो अब हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में आई थिंक हमने इस शेयर के बारे में काफ़ी कुछ डिस्कस किया। कुछ डाउट हो, कोई तरीके से कुछ भी लगे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको वहाँ पे बता देंगे। बाकी चलिए फिर मिलेंगे फिर जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.